ओम नमः शिवाय। राधे राधे। आइए जानते हैं पशुपति व्रत की विधि, नियम, पूजन सामग्री, मंत्र, उद्यापन और इसके फायदे। आइए जानते हैं पशुपति व्रत का नियम कैसे लिया जाए। यदि आप पशुपति व्रत का पालन करने का इरादा रखते हैं तो ऐसा करने का उचित तरीका जानना महत्वपूर्ण है। पशुपति का व्रत लगातार पाँच सोमवार तक करना चाहिए और उद्यापन के बाद ही इसे बंद करना चाहिए। पशुपति व्रत का पालन करने में पहला कदम पूजा करना है। सोमवार के दिन सुबह स्नान कर, स्वच्छ वस्त्र धारण कर, पूजा की थाली और कलश लेकर मंदिर जाएं। थाली में चावल, लाल चंदन, फूल, प्रसाद, बेलपत्र और पंचामृत जरूर रखें। इन वस्तुओं को चढ़ाने के बाद आप कलश के जल से भोलेनाथ का अभिषेक कर सकते हैं। अभिषेक के बाद दीपक जलाएं, भोग लगाएं और भोलेनाथ की आरती करें। पूजा के बाद अपने सुबह के भोजन में फल व मिठाई का सेवन कर सकते हैं। शाम को वही थाली मंदिर ले जाएं, साथ में छह दीपक और घर से खाने के लिए कुछ मीठा भी ले जाएं। मंदिर में घर का बना भोग लगाते हुए छह में से पांच दीपक जलाएं, दो तिहाई भोग मंदिर में चढ़ाएं और एक तिहाई घर में वापस लाएं। पूजा करते समय भोलेनाथ से अपनी मनोकामना व्यक्त करें और उनका आशीर्वाद मांगें। घर में प्रवेश करने से पहले दरवाजे पर दीपक जलाएं और भोलेनाथ का स्मरण करें। इसके बाद ही घर में प्रवेश करें। पशुपति व्रत के नियम। भगवान शिव के पशुपति व्रत के अपने अनोखे नियम और तरीके हैं जिनका भक्तों को पालन करना चाहिए। इस लोकप्रिय उपवास को शुरू करने से पहले इन दिशा निर्देशों को समझना आवश्यक है। भक्तों को ब्रह्म मुहूर्त के दौरान उठने और स्नान करने के साथ-साथ साफ कपड़े पहनने के महत्व को याद रखना चाहिए। इस व्रत के महत्वपूर्ण नियमों में से एक भगवान शिव को पांच दीपक जलाना है, जिन्हें इस प्रथा के कारण पंचानंद भी कहा जाता है। इसके अलावा इस व्रत को पांच सोमवार रखने की प्रथा है, जिसके दौरान भक्तों को मंदिर में जाकर भगवान शिव की पूजा और अभिषेक करना चाहिए। मन और मुख दोनों से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का निरंतर जप करने की सलाह दी जाती है। यदि भक्तों को लगता है कि शिवलिंग के आसपास के क्षेत्र को साफ करने की आवश्यकता है तो उन्हें पूजा के लिए सभी सामग्री बेलपत्र और जल चढ़ाने से पहले सफाई करनी चाहिए। भोलेनाथ को चढ़ाने के लिए थाली में रोली, चावल, फूल, फल, बेलपत्र और प्रसाद जैसी चीजें लाने की सलाह दी जाती है। पशुपति व्रत की पूजन सामग्री, पशुपति यंत्र या भगवान शिव की तस्वीर, अगरबत्ती, कपूर और दिया या दीपक, प्रसाद के रूप में फल, फूल और मिठाई, मंत्र पढ़ने के लिए पवित्र धागा या माला, पंचामृत, दूध, दही, शहद, चीनी और घी का मिश्रण से बना हुआ गंगा जल या पवित्र जल, नारियल और पान अर्पित करने के लिए, आरती के लिए बेल, रुद्राक्ष माला या पवित्र मोतियों से बनी माला, पशुपति यंत्र या तस्वीर लगाने के लिए लाल या पीला कपड़ा। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि पूजा सामग्री क्षेत्र और रीति रिवाजों के आधार पर भिन्न हो सकती है। पशुपति व्रत में उपयोग की जाने वाली उपयुक्त वस्तुओं के लिए एक पुजारी या धार्मिक प्राधिकरण से परामर्श करने की सिफारिश की जाती है। पशुपतिनाथ का मंत्र क्या है? सारा दिन मन ही मन भगवान शिव के इन मंत्रों का जाप करते रहें। ओम नमः शिवाय, नमो नीलकंठा, ओम पार्वती पतये नमः, ओम ह्रीं ह्रौं नमः शिवाय।